नमस्कार, मैं हूं अशोक और स्वागत करता हूं मैं आपका अपने YouTube चैनल mechanical nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे classificationofturbine के बारे में कि टर्बाइन को किस किस टाइप पे, किस किस पैरामीटर के बेस पे क्लासीफाई किया गया है। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे टाइप ऑफ हेड अवेलेबल के बेस पे टर्बाइन को कैसे क्लासीफाई किया गया है। तो देखिए दोस्तों, टाइप ऑफ हेड अवेलेबल या हेड का मतलब है टोटल हाइट जो कि हमारे डैम में अवेलेबल है with respect to the centre of pipe. यानी ये हमारा जो पेन स्टॉक है दोस्तों, ये पेन स्टॉक एक लार्ज डायमीटर का पाइप होता है जिसका काम हमारे वाटर को डैम से लेकर इनलेट ऑफ टर्बाइन तक ले जाना होता है। ये मेरा डैम है, ये वाटर है। तो यहाँ पे जो हेड है ये हमारा टोटल हेड है। अगर हम इसकी बात करें, ये तो हमारा ग्रोस हेड कहलाता है जिसे हम एच जी से रिप्रेजेंट करते हैं। और इनलेट ऑफ हेड की बात करी जाए तो ये जो हमारी सेंटर लाइन है, यहाँ से जो हमारा इनलेट का जो पाइप आ रहा है दोस्तों, ये, ये हमारा इनलेट हेड है। तो यहाँ पे हेड अवेलेबल के बेस पे टर्बाइन को बेसिकली तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है दोस्तों low head turbine, low head turbine. दूसरा हम बात करेंगे medium head turbine की, और तीसरा जो है वो high head turbine, high head turbine. चलिए एक एक करके तीनों को डिस्कस करते हैं। देखिए, लो हेड टर्बाइन उन टर्बाइनों को कहा जाता है जिसकी रेंज 10 मीटर से स्टार्ट होती है और 30 मीटर तक चलती है। इस तरह की जो टर्बाइन होती है इसमें हमारी मेनली कैप्लन टर्बाइन इसका एक टाइप है जो कि लो हेड पे वर्क करती है, कैप्लन टर्बाइन। चलिए medium हेड की बात करते हैं। Medium हेड की एक रेंज डिफाइन की गई है। इस रेंज के अकॉर्डिंग अगर कोई टर्बाइन 60 मीटर से लेकर 120 मीटर तक की हेड पे अगर काम करती है तो उसे medium head turbine कहा जाता है। और इसमें अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो हमारी जो francis turbine है वो हमारी medium head turbine का एक टाइप है। चलिए बात करते हैं high head turbine, यानी हमारा हेड कैसा है यहाँ पे बहुत ज़्यादा है और इसकी रेंज हमने 160 मीटर एंड अबव रखी है, यानी 160 मीटर से जितने भी ज़्यादा ऊपर की हेड अवेलेबल है उन सभी टर्बाइनों को हम high head turbine कहते हैं। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो पेल्टन व्हील इसका मेन एग्जाम्पल है, पेल्टन व्हील या जिसे पेल्टन टर्बाइन के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा टाइप ऑफ हेड अवेलेबल के बेस पे। चलिए इसको सेकंड क्लासिफिकेशन को देखते हैं हम, वो है action of water के बेस पे। Action of water, अब ये action of water कहाँ पे होगा? मूविंग ब्लेड पर होगा, जो भी मूव कर रहा होगा। Action of water लिख देता हूं ऑन मूविंग ब्लेड। देखिए action of water के बेस पे टर्बाइन को बेसिकली तीन भागों में, सॉरी दो भागों में डिफाइन डिवाइड किया है। अगेन पहला है impulse turbine, impulse turbine और दूसरी है reaction turbine. चलिए दोनों को एक एक करके अच्छे से डिस्कस करते हैं। पहले हम बात करते हैं impulse turbine की। देखिए impulse turbine उन टर्बाइनों को कहा जाता है अगर हमारा जो भी टोटल हेड अवेलेबल है, चाहे वो medium हो, हाई हो या लो हो, अगर हम उस टोटल हेड को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर लें before it strike to runner, यानी रनर से टकराने से पहले, तो इस तरह की जितने भी turbine है वो impulse turbine कही जाती है। यहाँ पे ना बेसिकली इम्पल्स फोर्स का यूज़ किया जाता है। इम्पल्स फोर्स बताता है कि अगर किसी भी चीज़ पे इम्पल्स आप जनरेट करते हो, इम्पल्स मतलब न्यूटन के सेकेंड लॉ के हिसाब से वो बताता है किसी भी ऑब्जेक्ट पे लगने वाला फोर्स मास और उसके एक्सेलरेशन पे डिपेंड करता है। यानी अगर हमें यहाँ पे turbine घुमानी है तो इस turbine पे लगने वाले फोर्स में या तो हम इसके मास को चेंज कर दें या इस पे लगने वाली वेलोसिटी को वेरिएंट कर दें, तो हमारा फोर्स भी चेंज हो जाएगा, बढ़ भी सकता है घट भी सकता है। तो इसी के बेस पे हमारा इम्पल्स डेवलप होता है, इम्पल्स से मोमेंटम डेवलप होता है, यही मोमेंटम हमारे रेडियस को, रनर को टर्निंग मोमेंट देता है और हमारा रनर घूमता है। तो impulse turbine की अगर बात करी जाए तो इसका एग्जाम्पल हमारा पेल्टन व्हील है या पेल्टन turbine के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो यानी हमारा यहाँ पे जो मेन काम क्या हो रहा है दोस्तों, सारी की सारी एनर्जी को हमने काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर लिया इसके रनर से टकराने से पहले। अब बात करते हैं हम reaction turbine की। reaction turbine किन्हें कहा जाता है? reaction turbine उन टर्बाइनों को कहा जाता है जिसमें हमारा जो हेड अवेलेबल है उसका कुछ पोर्शन, यानी अगर हम उसका कुछ पोर्शन तो हम काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर दें वाटर की, और बाकी बचा हुआ जो पोर्शन है प्रेशर एनर्जी का काइनेटिक एनर्जी में, ये हमारे रनर के अंदर हो, तो इस तरह की turbine को हम reaction turbine कहा जाता, कहा जाता है। अब हम कुछ पोर्शन को रनर के अंदर क्यों करते हैं? क्योंकि वहां पे हम रिएक्शन फोर्स का यूटिलाइज करते हैं। According to third law of motion of Newton कि each action create opposite reaction. वहां पे जब ये रनर से टकरा के बाहर निकलता है, रनर पे जब टकराता है और बाहर निकलता है तो रनर पे अपोजिट रिएक्शन पड़ता है और रनर सेल्फ घूमता है। तो इस तरह से हमने काइनेटिक एनर्जी और वाटर की प्रेशर एनर्जी दोनों का यूटिलाइज किया इसमें। तो इस तरह की turbine को हम reaction turbine कहते हैं। चलिए इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। इसके मेनली दो एग्जाम्पल है। पहला है हमारा कैप्लन turbine और दूसरा है हमारा francis turbine. ये दोनों turbine हमारी reaction turbine के ऊपर बेस्ड हैं। चलिए तीसरी क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। तीसरी क्लासिफिकेशन है दोस्तों, हम flow of water के बेस पे, यानी फ्लो ऑफ डिस्चार्ज भी कह सकते हैं, जिसे डिस्चार्ज कह लीजिए आप, या फिर इसे हम टाइप ऑफ फ्लो भी कह सकते हैं। यानी टाइप ऑफ फ्लो कैसा है, यानी डिस्चार्ज कैसा है, उसके बेस पे हम उसको क्लासीफाई करेंगे। इसके बेस पे भी हमने जो हमारी turbine है उसको चार category में डिवाइड किया है। पहले हम बात करते हैं tangential flow turbine, tangential flow turbine की। चलिए पहले हम इसकी बात कर लेते हैं। Tangential flow turbine उन टर्बाइनों को कहा जाता है जिसमें हमारा जो वाटर का जो फ्लो है यानी टाइप है वो कैसे टेंजेंशियली है, यानी किसी टेंजेंट के अबाउट लगता है। फॉर एन एग्जांपल अगर हम इस सर्कल की बात करें, इस सर्कल पर लगने वाले टेंजेंट बहुत हो सकते हैं जो कि इसके आउटर पेरीफेरी से निकलेंगे अबाउट टेंजेंट, इसे कहते हैं टेंजेंट। अब देखिए यहाँ पे जो फ्लो है वो टकरा रहा है टेंजेंशियली यानी टेंजेंट में। देखिए यहाँ पे हमारा जो रनर है वो कुछ इस डायरेक्शन में घूम रहा है। According to type of runner of runner के रोटेशन के अबाउट जो यहाँ पे फ्लो है वो कैसा है दोस्तों, इस तरह का फ्लो टेंजेंट है, यानी उसके टेंजेंट लग रहा है, कुछ इस तरह लग रहा है रनर के रोटेशन के ऊपर। तो इसलिए हम इस तरह की turbine को tangentially flow turbine कहते हैं। इसके अगर हम टाइप की बात करें तो हमारा पेल्टन व्हील जो होता है वो tangentially flow turbine का एक टाइप है। चलिए दूसरे हम बात करते हैं radial flow turbine की। Radial flow turbine उन टर्बाइनों को कहा जाता है जहां पे हमारा वाटर इन भी रेडियली करेगा और आउट भी रेडियली करेगा। रेडियली मतलब मान लीजिए ये आपका एक रनर है, अब इस रनर में जो वाटर आ रहा है कहीं से भी, मान लीजिए ऊपर से आ रहा है, रेडियली इसके अंदर जाएगा, जब वर्क कंप्लीट कर लेगा तो इस तरह कुछ ही इसी रेडियली आउट भी जाएगा। तो इस तरह की turbine को हम radial flow turbine कहते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे ओल्ड francis turbine हमारा एक रेडियल फ्लो पे काम करता था। देखिए यहाँ पे ओल्ड लिखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि न्यू जो हमारी मॉडर्न francis turbine है वो रेडियल फ्लो पे काम नहीं करती, मगर जब ये turbine बनी थी तो ये रेडियली फोर्स पे काम करती थी, इसलिए old turbine, old Francis turbine हमारा radial flow turbine है। चलिए तीसरी category की बात करते हैं इसी के अंदर, वो है हमारा axial flow turbine. Axial flow turbine, देखिए axial flow turbine उन टर्बाइनों को कहा जाता है जिसके अंदर हमारा वाटर एक्सियली इन करता है, रनर से टकराता है और एक्सियली आउट चला जाता है। देखिए इस तरह की कुछ मैं एक एग्जांपल दिखाता हूँ आपको। ये मेरा अगर रनर है, मान लीजिए ये कुछ रनर है, इसके ऊपर यहाँ पे मूविंग ब्लेड्स है जो कि अबाउट इसके रनर शाफ्ट के अबाउट रोटेट करेंगे कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे वाटर कैसा है दोस्तों, एक्सियली इन कर रहा है दोनों साइड से और एक्सियली आउट कर रहा है, रनर से टकराने के बाद भी एक्सियली जा रहा है। तो इस तरह की turbine को हम axial flow turbine कहते हैं। अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो यहाँ पे कैपलन turbine एक इसका मेन एग्जांपल है, कैपलन turbine, जो कि हमारे एक्सियल फ्लो पर वर्क करता है। चलिए चौथा लास्ट हम बात करते हैं mixed flow turbine की, कि mixed flow turbine किसे कहते हैं। देखिए नाम से पता चल रहा है फ्लो कैसा है, मिक्स्ड है, यानी रेडियली इन कर सकता है, एक्सियली आउट कर सकता है, या फिर एक्सियली इन करवा के रेडियली आउट कर सकता है, कुछ भी हो सकता है। टाइप है मतलब मिक्सिंग है, तो इस तरह की turbine को मिक्स फ्लो turbine कहते हैं। अब जैसे बात करें यहाँ पे मॉडर्न, मॉडर्न भी कह सकते हैं, न्यू भी, francis turbine, वो सारी हमारी mixed flow turbine पे वर्क करती है। इसलिए हमारी ओल्ड जो थी वो रेडियल पे थी, मिक्स्ड है वो मॉडर्न पे, याद रखिएगा। चलिए लास्ट हम इसके क्लासिफिकेशन को डिस्कस करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है। According to the specific speed of turbine, specific speed को एनएस के रूप में भी लिखा जाता है। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि स्पेसिफिक स्पीड होती क्या है। स्पेसिफिक स्पीड किसी भी turbine की उस स्पीड को कहा जाता है जो कि ज्योमेट्रिकल सिमिलर turbine बनाए। अगर हम एक मीटर पे वर्क करें, एक मीटर के हेड पर, और यूनिट पावर का प्रोडक्शन करें, तो उससे हमें एक स्पीड मिलेगी और उसी स्पीड को हम स्पेसिफिक स्पीड कहते हैं। इसके बेस पे हमने turbine को जनरली तीन टाइप की स्पेसिफिक स्पीड के बेस पे कैटेगराइज किया है। पहले हम बात करेंगे लो स्पेसिफिक स्पीड, मैं यहाँ पे एनएस लिख देता हूँ। दूसरा है medium specific speed, medium specific speed, और लास्ट है हमारा हाई स्पेसिफिक स्पीड। चलिए एनएस ही लिख देते हैं इसे भी। चलिए पहले लो की बात करते हैं और फिर medium और हाई की बात करेंगे। लो स्पेसिफिक यानी हमने हमारे turbine ने वर्क करा और एक ज्योमेट्रिकल सिमिलर turbine बनी और उसने जो हमें क्वांटिटी दी, वैल्यू दी, वो क्या दी, 10 से लेकर हमारा 30। अगर किसी भी turbine की वैल्यू 10 से 30 स्पेसिफिक स्पीड आती है तो उसे लो स्पेसिफिक स्पीड turbine की कैटेगरी में रखा गया है। इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं। हमारी जो पेल्टन व्हील है वो हमारी लो स्पेसिफिक turbine है, लो स्पेसिफिक स्पीड turbine है, स्पीड turbine, ठीक है। अब हम बात करते हैं medium स्पेसिफिक स्पीड की। अगर हमारी ये रेंज 60 मीटर से हो जाए और हमारे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 300 तक जाए तो इस तरह के जितने भी turbine है उसे medium स्पेसिफिक स्पीड कहा गया है। इस तरह की जो turbine है हमारी francis turbine है। और लास्ट बात करते हैं हाई स्पेसिफिक स्पीड की। देखिए हाई स्पेसिफिक स्पीड का मतलब है स्पेसिफिक स्पीड बहुत उसकी ज़्यादा है। चलिए रेंज की बात कर लेते हैं, ये 400 से स्टार्ट होती है और 1000 प्लस तक चलती है। एग्जाम्पल की बात करें तो कैपलन turbine हमारी हाई स्पेसिफिक स्पीड turbine है। अब देखिए स्पेसिफिक स्पीड क्या सिग्निफाई करती है ये समझते हैं। स्पेसिफिक स्पीड सिग्निफाई करती है overall size of the runner, यानी रनर का साइज कितना बड़ा है। अगर रनर का साइज बहुत छोटा है तो वो ऑटोमेटिकली हमारी लो स्पेसिफिक स्पीड में आ जाएगी, और अगर बहुत बड़ा है तो वो हमारा कैपलन turbine, जैसे कि उसका रनर बहुत बड़ा होता है, वो हाई स्पेसिफिक स्पीड turbine कहलाती है। तो ये था दोस्तों classificationofturbine के बारे में। Thank you for watching.